hello friends, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. Friends, आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ एक निटिंग डबल कलर की पैटर्न जो कि बहुत ही इजी है बनाने में और दिखने में ये बहुत सुंदर लगती है। इस तरीके से इसकी लुक है, ये देख सकते हो छोटे छोटे फ्लावर बने हैं इसमें। ये इसके डिज़ाइन की ये सीधी साइड है और डिज़ाइन की ये उल्टी साइड से इस तरीके से दिखती है। इसमें मैंने इस तरीके से कलर कॉम्बिनेशन रखा है, दो कलर जो है ये आप देख सकते हो, रानी कलर और एक क्रीम कलर। आप अपने मनचाहे कलर इसमें लगा सकते हैं, आपको जो भी कलर पसंद है। डिज़ाइन को आप बच्चों के, लेडीज़ के किसी भी project पे डाल सकते हैं। सभी project पे ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगेगी, जैसे कि कैप, फ्रॉक, Jacket, cardigan, बच्चों के sweater, किसी में भी आप इसे डाल सकते हैं। सभी project पे ये वाला डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगेगा। और इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर नौ नंबर की सिलाई का यूज़ किया है। और ये जो डिज़ाइन है ये सीधी साइड से स्टार्ट होती है। अगर बॉर्डर के बाद फंदे आपको बढ़ाने हैं किसी भी project पे तो ये आपको उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लेने हैं और सीधी साइड से आपकी ये डिज़ाइन जो है स्टार्ट हो जाएगी। और ये जो डिज़ाइन है ये चार सिलाई को डिज़ाइन है, इन्हीं चार सिलाई को आपको बार बार रिपीट करते हुए जानी है, तो इस तरीके से आपकी डिज़ाइन आता जाएगा। और ये जो डिज़ाइन है ये छः फंदों की डिज़ाइन है और लास्ट में आपको दो फंदे एक्स्ट्रा रखने होंगे। फंदे आप अपने project के हिसाब से डाल लीजिए। उसके बाद आप देखिए छः छः करके आप इसको गिन लीजिए इस तरीके से, दो चार छः, दो चार छः, दो चार छः, इस तरीके से काउंट करते हुए आपको लास्ट में दो फंदा एक्स्ट्रा रखने होंगे, तभी ये डिज़ाइन आपकी project पर सेट हो जाएगी। तो अपने project के हिसाब से आप फंदे डाल लीजिए, उसके बाद आप मल्टीपल कर लीजिए। और बॉर्डर के बाद जो सिलाई फ्रेंड्स यहाँ से शुरू हुआ है वही मैं आपको यहाँ से बताऊँगी, इसी को आपको बार बार रिपीट करते हुए जानी है, तो आपकी डिज़ाइन इस तरीके से आ जाएगी। बॉर्डर के बाद मैंने जो है यहाँ पर कोई फंदे नहीं बढ़ाए हैं क्योंकि मैंने आपको सैंपल बना के दिखाई है। अगर आपको फंदे बढ़ाने हैं तो आपको बॉर्डर के बाद जो है एक सिलाई उल्टी साइड से उल्टा उल्टा निकाल लेनी है और उसमें ही आपको फंदे बढ़ा लेनी है। देखिए मैंने बॉर्डर के बाद एक सिलाई जो है उल्टा उल्टा निकाल ली है और जिससे आप जो है बेस कलर रखना चाहते हो उसी से आपको उल्टी सिलाई एक बना लेनी है बेसिक। और उसके बाद जो सेकंड कलर है उसको हमें ज्वाइन करनी है। यहाँ पर मैंने जो है जो बेस कलर है वो मैंने क्रीम कलर रखा है और मैंने इस डिज़ाइन के लिए ये वाला पिंक कलर यूज़ किया है। फ्रेंड्स बॉर्डर के बाद मैंने जो है यहाँ पर ये वाला ऊन ज्वाइन कर लिया था पिंक वाला। तो आप अपने बेस कलर के साथ जो भी कलर आप ऐड करना चाहते हो वो यहाँ से ही बॉर्डर के बाद स्टार्ट कर दीजिए, मतलब ज्वाइन कर दीजिए। तो उसके बाद देखिए ऊन जो है कलर चेंज करने के बाद सबसे पहले ये वाला एक्सटीस है तो इसे हमें सीधा ही बनानी है। जो सिलाई मैंने यहाँ से बनाई है वही मैं आपको ऊपर से बता रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से एक्सटीस हम सीधा बनाएंगे, ये हमारा एक्सटीस से डिज़ाइन की। उसके बाद यहाँ से देखिए पहले हम दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक दो, दो फंदे हमने ये पिंक कलर से बना ली है। एक्सटीस को छोड़ के इन दो फंदों को लेंगे हम। उसके बाद दो फंदे हम स्लिप करेंगे, एक दो। देखिए बिना बुने हमें इसको स्लिप कर लेनी है। उसके बाद फिर से देखिए दो फंदे हम सीधे बनाएंगे, ये वाला एक दो, इस तरीके से। और अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ से एक्सटीस को छोड़ के दो दो दो, मतलब यहाँ पर छः फंदे हैं। इन्हीं छः फंदों को आपको बार बार रिपीट करते हुए जानी है, जैसे हमने यहाँ पर बनाई है। तो पहले हम दो फंदे फिर से सीधे बनाएंगे, एक दो, फिर दो फंदों को बिना बुने इस तरीके से स्लिप कर लेंगे ऐसे, फिर दो फंदे हम सीधे बनाएंगे, एक दो। तो अब देखिए फ्रेंड्स, अगर आप बिगनर्स हैं तो आपको थोड़ा सा कन्फ्यूज़न होगा, तो मैं आपको बता देती हूँ। ये एक स्टिच को छोड़ के ये देखिए छः फंदों की ये डिज़ाइन है, ये छः फंदों की डिज़ाइन है। नहीं, छः फंदों को आपको बार बार रिपीट करते हुए जानी है। ये एक स्टिच को छोड़ के फिर दो फंदे हमने रेड कलर से बनाए, फिर जो है दो फंदे स्लिप किया, फिर रेड कलर से दो फंदे बनाए, फिर दो फंदे ये सीधे बनाए, मतलब बीच में हमारे चार फंदे आएगी ये वाला कलर से। ये देखिए इस कलर से हमारे चार फंदे आएगी और बीच में ये दो जो है दो फंदे हमने जो क्रीम कलर का स्लिप किया है वो हमारे दो फंदे रहेंगे और बीच में ये पिंक कलर का चार फंदा गैपिंग के लिए रहेगी। तो देखिए फिर से एक दो, ये देखिए चार फंदे सीधे, फिर दो फंदे स्लिप करेंगे, फिर से हम चार फंदे सीधे बना देंगे, एक दो। ये इजी तरीका है, ऐसे भी आप बना सकते हैं। चार फंदे सीधे बनाएंगे, फिर दो फंदे स्लिप करेंगे, फिर से चार फंदे सीधे बनाएंगे, एक दो तीन चार। तो इसी तरीके से फ्रेंड्स आपको पूरी प्रोजेक्ट के हिसाब से बनाते हुए कंप्लीट कर लेनी है सीधी साइड। देखिए दो फंदे स्लिप करेंगे, फिर चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार। चार फंदे मैंने इसलिए बताया ताकि आपको थोड़ा सा आसानी हो बनाने में। ये दो, फिर ये जो दो फंदे हैं इन दो को मिला के चार फंदे, फिर दो फंदे स्लिप करेंगे, फिर चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, फिर दो फंदे स्लिप करेंगे। और लास्ट के देखिए यहाँ पर स्टार्टिंग में हमारी जो पिंक कलर के तीन फंदे आए सीधे, तो लास्ट में भी यहाँ पर भी हमारी तीन फंदे सीधे ही आने चाहिए, एक दो और एक तीन। तो देखिए फ्रेंड्स डिज़ाइन की जो पहली सिलाई है सीधी साइड से वो कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए दूसरी सिलाई उल्टी साइड से। उल्टी साइड से हमें जो फंदा जैसा दिख रहा है वैसे बनानी है। जैसे हमने सीधी साइड से जिसे बनाया उसे हम उल्टी साइड से बिनेंगे और जो फंदे हमने स्लिप किया है उसे हम स्लिप करेंगे। तो ये स्टार्टिंग के तीन फंदे हम पहले उल्टे बना देंगे डिज़ाइन की दूसरी सिलाई उल्टी साइड से। ये देखिए तीन फंदे हमने उल्टे बना दिए, फिर दो फंदों को इस तरीके से स्लिप करेंगे, बिना बुने उतार लेंगे। फिर बीच के ये चार फंदे हैं हमारे पिंक कलर के, इन्हें भी हम उल्टा बना देंगे, एक दो तीन चार। फिर दो फंदे स्लिप करेंगे, जो हमने स्लिप किया है सीधी तरफ से उसे हम उल्टी साइड से भी स्लिप करेंगे। फिर चार फंदे उल्टे, जो हमने सीधी तरफ से सीधे बनाए हैं वो उल्टी साइड से उल्टा बनाएंगे। चार फंदे उल्टे, दो फंदे स्लिप करेंगे, चार फंदे उल्टे। इसी तरीके से डिज़ाइन की दूसरी सिलाई हम कंप्लीट कर लेंगे। देखिए इस तरीके से चार फंदे उल्टे, दो फंदे स्लिप करेंगे, फिर से चार फंदे उल्टे, दो फंदे स्लिप करेंगे।
दो फंदे स्लिप और देखिए लास्ट के हमारे तीन फंदे उल्टे आएंगे तो इन्हें भी हम उल्टा ही बना देंगे। तो इसी तरीके से हमने डिज़ाइन की जो सेकंड रो है उल्टी साइड से वो भी हमने कंप्लीट कर दी है। अब आ जाइए थर्ड रो सीधी साइड से। अब हमारी ये वाला पैटर्न आएगी जो हमने केबल की तरह ट्विस्ट किया है ये वाला, तो इसको आपको थोड़ा सा ध्यान से बनानी है। तो फ्रेंड्स अब हमारी धागा चेंज होगी क्योंकि हमने दो सिलाई जो है पिंक कलर से बना ली है। अब यहाँ पर हमारी जो बेस कलर है उसे बनानी है। तो पहला फंदा हम सीधा बनाएंगे क्रीम कलर से, इस तरीके से सीधा बनाने के बाद थोड़ा सा इसको हम टाइट कर देंगे ऐसे करके। और उसके बाद देखिए ये जो हमने बिना बुने स्लिप किया है दो फंदे, तो इनमें से ये वाला जो फंदा है पहला वाला देखिए ये दो फंदे हैं, इनमें से ये वाला फंदा जो है इसको हम इस तरीके से थोड़ा सा ढीला करेंगे और ऐसे करके आगे से इसको सिलाई को ऐसे डाल के सीधा बना देंगे। देखिए ऐसे ऐसे सीधा बना देंगे। और ये जो दो फंदे हमारे पिंक कलर है इन्हें भी हम सीधा बना देंगे, एक और ये दो। फिर ये जो हमने बनाए हैं इनको हम ऐसे उतार देंगे तो ये हमारी जो केबल है ये ट्विस्ट हो जाएगा। उसके बाद देखिए ये जो चार फंदे हैं इनमें से ये जो दो फंदे हैं इसे हम आगे लाएंगे और ये जो एक फंदा पिंक जो क्रीम कलर है इसे हम पीछे ले जाएंगे। तो इसके लिए हम पीछे से सिलाई को इस तरीके से डालेंगे। देखिए फंदों में से ऐसे पीछे से सिलाई डालेंगे, दो फंदों में से निकालनी है आपको और इसको ऐसे खोल लेनी है। और ये जो क्रीम कलर का फंदा है इसे हम पीछे ले जाएंगे ऐसे करके ट्विस्ट करके, और जो ये पिंक कलर के फंदे हैं इन्हें हम आगे लाएंगे और इस उल्टे हाथ के सिलाई में चढ़ा लेंगे। और ये जो तीन फंदे हैं देखिए पिंक कलर के दो फंदे, एक और ये दो, और ये जो क्रीम कलर का है इसे भी हम सीधा बनाएंगे ऐसे। अब देखिए फ्रेंड्स एक्स्ट्रा इसको छोड़ दीजिए और दो चार छः इन छः फंदों की डिज़ाइन है, इन्हीं को आपको बार बार रिपीट करते हुए जानी है। देखिए ये जो व्हाइट कलर का सॉरी क्रीम कलर का फंदा है इसे हम ऐसे ढीला करेंगे, उसके बाद इसको आगे से ऐसे सिलाई को डालेंगे, डाल के सीधा बनाएंगे, ऐसे सीधा बना देंगे। फिर ये जो फंदे हैं पिंक कलर के इनमें से पहला फंदा हम सीधा बनाएंगे ऐसे और इसको गिरा के मतलब निकाल के फिर से इस वाले फंदे को भी हम सीधा बना देंगे ऐसे, और इन तीन फंदों को ऐसे सिलाई से निकाल देंगे। फिर देखिए ये जो वाइट कलर क्रीम कलर का फंदा है इसके बाद ये जो दो फंदे हमारे पिंक कलर के हैं इनमें से पीछे से सिलाई इस तरीके से डालेंगे। देखिए फ्रेंड्स थोड़ा सा मैं आपको पास से दिखा देती हूँ, एक और ये दो, दो फंदों को ऐसे चढ़ा के और इसको हम खोल देंगे सिलाई से ताकि हमारी जो क्रीम कलर का फंदा है वो पीछे चला जाए। इस तरीके से ऐसे हम इसको चढ़ा लेंगे, फिर दो फंदों को ऐसे लेंगे और इन तीन फंदों को हम सीधा बनाएंगे, एक दो और ये तीन। देखिए ऐसे चढ़ता हुआ चला जाएगा। पहले हम इसे सीधा बनाएंगे, फिर ये जो दो फंदे हैं इन्हें भी हम सीधा बनाएंगे ऐसे निकाल देंगे। फिर इन दो फंदों को पीछे से सिलाई को ऐसे डाल के इसको निकाल देंगे और क्रीम कलर का फंदा पीछे लेके जाएंगे और पिंक कलर के फंदे को आगे लेके आएंगे और ये तीन फंदे इन्हें हम सीधा बना देंगे। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से इन छह फंदों की डिज़ाइन को आपको तीसरी सिलाई में ऐसे ही बनाते हुए कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए ऐसे। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से बनाते हुए आपको लास्ट तक कंप्लीट कर लेनी है। देखिए इस तरीके से हम जैसे बनाते आ रहे हैं वैसे ही इसको ट्विस्ट करके सीधा बना देंगे। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से। और लास्ट का फंदा हम आप चाहे तो सीधा बना सकते हैं, आप चाहे तो उल्टा भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पर सीधा बना देती हूँ। तो डिज़ाइन की जो तीसरी सिलाई है सीधी तरफ से हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए चौथी सिलाई उल्टी साइड से। उल्टी साइड से आपको चौथी सिलाई में कुछ नहीं करना है, बस आपको जितने भी फंदे हैं आपके प्रोजेक्ट के हिसाब से उतने फंदे को आप इस तरीके से उल्टा उल्टा बना दीजिए। बस आपको थोड़ा सा इसमें ढीला ढीला करके फंदे को निकालनी है। ढीला मतलब देखिए इस तरीके से जैसे आप नॉर्मल बनाते हैं उससे थोड़ा सा हल्का ढीला रखिएगा ताकि आपको इस डिज़ाइन को बनाते टाइम आसानी हो। इस तरफ खींचना चाहिए ये। फिर से देखिए इसको ऐसे थोड़ा ढीला करके निकालेंगे। ऐसे करते हुए उल्टी सिलाई हम पूरा कंप्लीट कर लेंगे। चौथी सिलाई जो है वो उल्टी तरफ से देखिए फंदे को थोड़ा थोड़ा ढीला करके निकालेंगे। तो इसी तरीके से चौथी सिलाई डिज़ाइन की हम कंप्लीट कर लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन की जो चार सिलाई है वो कंप्लीट हो गई है। उल्टी साइड से भी हमने उल्टा उल्टा बनाते हुए इसे कंप्लीट कर ली है। तो डिज़ाइन की जो चार सिलाई है वो हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए फिर से सीधे साइड से, देखिए हमारी डिज़ाइन इस तरीके से चढ़ता हुआ चला जाएगा। फिर से आपको वही रिपीट करनी है जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई है। फिर से आपको धागा चेंज करनी है, आपको इसको कट नहीं करना है, ऐसे ही आप ऊपर की तरफ चढ़ाते हुए इसे बना सकती है। तो पहला एक्सटी से पहला फिर से मैं आपको जो है एक सिलाई बना के दिखा देती हूँ ताकि आपको फिर से रिपीट करने में कोई दिक्कत ना आए। पहला एक्सटी से इसे हम सीधा बनाएंगे और इसे थोड़ा सा हम टाइट कर देंगे। उसके बाद देखिए जो दो फंदे हैं इन्हें हम सीधा बनाएंगे, एक दो। तो स्टार्टिंग के जो है तीन फंदे आपके आएंगे एक्सटीज को लेके। उसके बाद दो फंदे बिना बुने इस तरीके से स्लिप कर लेंगे। फिर दो फंदे हमने स्लिप कर दिए, उसके बाद दो फंदे सीधे बनाने हैं। तो ये देखिए एक्सटीज को छोड़ के ये छः फंदों की डिज़ाइन है। फिर से दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदों को स्लिप करेंगे। फिर बीच में आपके चार फंदे सीधे आएंगे तो इन्हें आप सीधा बना दीजिए, डिज़ाइन के हिसाब से ही ये आएगी। तो देखिए चार फंदे हमने सीधे बना दिए पिंक कलर से, फिर दो फंदे स्लिप करेंगे, फिर चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, दो फंदे बिना बुने उतार लेंगे, स्लिप कर लेंगे, फिर चार फंदे सीधे, दो फंदे स्लिप कर लेंगे, फिर चार फंदे सीधे, दो फंदे स्लिप करेंगे। इसी तरीके से हमारी फिर से रिपीट होता जाएगा ये चार सिलाई की डिज़ाइन। और लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे, उससे आप सीधा बना दीजिए पिंक कलर से, आपकी जो भी कलर है उससे। तो देखिए फिर से मैंने आपको स्टार्टिंग करके इसको बता दिया, फिर से वही रिपीट करनी है उल्टी साइड से, जो फंदा जैसे है उसे बनानी है उल्टा, और जो फंदे स्लिप किए हमने सीधी तरफ से उसे हमें सीधा स्लिप करनी है, सॉरी स्लिप करनी है। तो इसी तरीके से आपके डिज़ाइन चढ़ता हुआ चला जाएगा। तो फ्रेंड्स देख सकते हो इस तरीके से है इसकी लुक। फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ आपको ये डिज़ाइन जरूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिएगा आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए। और कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा आपको ये वाला डिज़ाइन कैसा लगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा। Thank you.